हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। चलिए फिर से मैं एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ। अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक करते हैं बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि एनर्जी एक्सचेंज होता है गाइस, बिल्कुल कीजिएगा, क्योंकि जो मेरी मेहनत है, जो मेरी एनर्जी है आप तक पहुंचती है, आपको गाइडेंस मिलती है, तो बदले में आप मुझे लाइक they दीजिए, ठीक है? तो एनर्जी एक्सचेंज होता है। चलिए शुरू करते हैं, देर नहीं करते हैं, आप समझदार हैं। आपके जो partner हैं, मैं बता दूं किस टॉपिक पे मैं रीडिंग कर रही हूँ। आपके जो partner हैं आपके लिए क्या सोच रहे हैं, पहले उनकी एनर्जी निकालेंगे, इस टाइम पे एनर्जी कैसी है उनकी, आपके लिए क्या सोच रहे हैं, क्या एक्शन लेंगे। थर्ड पार्टी का भी हम देखेंगे, जैसे भी गाइडेंस मिलती रहेगी बिल्कुल वो चीज़ आप तक पहुंच जाएगी, ठीक है? तो शुरू करते हैं। ओके ओके, आगे माइकल, देवी शक्तियाँ, डिवाइन पावर्स। तो ये कार्ड दिए हैं उन्होंने, तीन कार्ड दे दिए हैं। अभी उनकी एनर्जी क्या है? Okay, five of sword, five of pentacle, hmm the chariot, yes, eight of coins. देखिए गाइस, वो ना देखिए, six of wands, king of pentacles and six of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Taurus यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, फायर साइन भी है यहाँ पे, एयर साइन भी है, ठीक है। साइन सारे हैं यहाँ पे, कप नहीं है, कैंसर है यहाँ पे, तो आ जाएगा कप भी, है ना, यानी वाटर साइन। ओके, कप <laughs> मतलब कि कप जो वो होते हैं, सूट्स होते हैं। चलिए, हाँ, तो आपके partner की एनर्जी बता दूं मैं गाइज, आपके partner की एनर्जी क्या है। आपके partner जो हैं आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं कहीं ना कहीं। मैं कल भी रीडिंग करी थी एक्चुअली, तो उनकी जो एनर्जी आ रही थी वो यही आ रही थी कि पैसों की दिक्कतें तो बहुत है, नेगेटिव थॉट्स जो उनके चल रहे हैं मैनिफेस्ट हो रहे हैं एक तरह से, जो पास्ट में उन्होंने चीज़ें सोची थी, पैसे की कमी है, क्या होगा मेरे पास, अगर ऐसे हो जाएगा तो क्या होगा मेरा, मतलब एक सर्वाइवल के लिए जो आगे के लिए उन्होंने वो एक नेगेटिव थॉट पाल रखी थी, वो जो है अब सबकॉन्शियस माइंड में वो डाटा जो कलेक्ट कर रखा था वो डाटा निकल निकल के यूनिवर्स में अब जाके वापस उन तक पहुंच रहा है, समझ रहे हो?
एक सेकेंड गाइस। हेलो गाइस, मैं फिर आ गई हूँ, थोड़ा काम था। ओके हाँ जी, तो मैं क्या कह रही थी, आपके partner की क्या एनर्जी है। देखिए, आपके partner थोड़ा सा आ, अभी जो पास्ट की कुछ रिसेंट पास्ट की एनर्जी आपके partner की क्या थी कि उनकी कुछ अनवाइजेस चॉइस चॉइसेस थी जिसके कारण वो बहुत परेशान थे। उनके फ्रेंड सर्कल में हो सकते हैं, उनके एक राइवल हो सकते हैं वर्क एरिया में, फैमिली में कुछ ऐसे लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, हो सकता है उनके जो मदर पेरेंट्स हैं या फैमिली है, उनकी जो वाइफ है या उनके फ्रेंड, मेरे को सबसे ज़्यादा एनर्जी आ रही है फैमिली मेम्बर्स, रिलेटिव्स या फिर उनके वर्क एरिया में या उनके फ्रेंड सर्कल में कुछ इस तरह की बातें, उनकी चॉइस जो है वो समझ नहीं पा रहे थे कि ये मेरे लिए रिलायबल है या नहीं है। तो उनके साथ जो चीज़ें जो उनको धोखा दे के जा रहे थे लोग, उनको अब वो समझ रहे हैं इस चीज़ को <clears throat> क्योंकि उनको ये समझ में आ गया कि आपको क्या खुशी, क्या चीज़ें खुशी दे सकती हैं। तो वो अब ऐसे लोगों को, ऐसे जो लोग उनकी लाइफ में थे जो उनको समझते नहीं थे, उनको अब वो क्या कर रहे हैं, अपनी लाइफ से आउट कर रहे हैं, ठीक है। जो उनके ऊपर क्वेश्चंस, क्वेश्चन मार्क उनके माइंड में रहता था, एक क्वेश्चंस उनके माइंड में लोगों के लिए रहते थे, <clears throat> ऐसा क्यों हुआ, ऐसे लोगों ने ऐसे मेरे साथ क्यों किया, ठीक है। तो ऐसे लोगों को उन्होंने अपनी लाइफ से थोड़ा सा रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। और फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पर, <clears throat> आपके लिए वो बहुत अच्छे से सोच रहे हैं, सेलिब्रेट करना चाहते हैं, अपनी लाइफ को अच्छे से जीना चाहते हैं। डिवाइन पर वो उनका फेथ बढ़ गया है और चीज़ों को कि ये जो डेस्टिनी में लिखा होता है वही होता है। उनकी ग्रोथ में जो रुकावटें आ रही थी किसी भी एरिया में, वो चीज़ें ख़त्म हो रही। अपनी पर्स, उनकी जो पर्सनल लाइफ है, पीस में उनको जो लैक ऑफ पीस की जो एनर्जी थी उनकी, अब वो धीरे धीरे पीस में आ रहे हैं। प्रॉस्पेरिटी उनकी लाइफ में आ रही है गाइज, क्योंकि ऐसे लोगों को उन्होंने अपनी लाइफ से आउट करने की पूरे जतन कर रहे हैं कि कैसे एनर्जेटिकली अगर एक फैमिली में फैमिली में रहते हैं तो बिल्कुल फैमिली में रहते हैं तो आदमी बंदा रहेगा ना, अब घर छोड़ के तो एकदम से नहीं जा सकता, लेकिन हाँ उन लोगों से डिटैचमेंट की एनर्जी मेरे को यहाँ पे दिख रही है। डिटैच, उन्होंने डिटैच अपने को डिटैच करना शुरू कर दिया है, एक तरह से अलग करना शुरू कर दिया, वो एनर्जी कट करनी शुरू कर दी है।
फोकस्ड हो गए हैं अपनी आ, काम पे, अपनी एनर्जी को बैलेंस करने में। केयरफुल एक तरह से मेरे को लग रहे हैं, वो अवेयरनेस में आ रहे हैं। चैलेंजेस जो उनके सामने थे इमोशनली हो सकते हैं, इमोशनल वो फील करते हो, क्या कहते हैं, लॉस फील करते हो, इमोशनली लॉस की उनकी जो एनर्जी थी उनसे अब वो बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। काम में, दिमाग में सोच जो उनकी थी उसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। परिस्थितियाँ कैसी भी हों उसके अगेंस्ट जाने की कोशिश कर रहे हैं और उस चीज़ को देख रहे हैं, समझ रहे हैं कि, कि मेरे लिए क्या अच्छा है क्या नहीं अच्छा है, ठीक है। ये चीज़ें मेरे को यहाँ पे दिख रही हैं और बहुत स्पीड और बहुत तरीके से, बहुत जल्दी, जैसे कहते हैं ना कि कार्मिक क्लिनजिंग होना, एक तरह से जो गलत चीज़ें थी उनकी लाइफ से अब जा रही हैं, उनको उन्होंने कट करना शुरू कर दिया है, ठीक है। परेशानियां जो थी उनकी लाइफ में या पैसों को लेके बहुत सारी दिक्कतें थी, ठीक है। जो भी बुरा टाइम उनके साथ आया था मनी को लेके चारों तरफ से, और लोग उनको धोखा दे रहे थे, उनके सामने जो जो भी चैलेंजेस आए हैं उनसे निकलने की वो कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है कि घर में कोई आ, पैसों की दिक्कत ऐसे भी मेरे को यहाँ पे लग रही है कि आ, घर में कोई बीमार है और ऑपरेशन कराना है या तो उसके लिए भी पैसों की दिक्कतें उनके सामने इस टाइम पे आई हैं। थोड़े समय के लिए हैं, ऐसे परमानेंट ऐसे नहीं चला रहा कि पैसों की दिक्कतें हैं उनके सामने। एक स्टे, स्टेबल लाइफ वो चाहते हैं और हैं वो, लेकिन कहीं ना कहीं उनके फ्रेंड सर्कल में उनको धोखा दिया गया, इस वजह से वो परेशान रहे हैं अपने पास्ट में। थोड़ा सा अपनी चीज़ों को समझने लगे हैं। अब क्या है, उनका जो हार्ड वर्क है, ठीक है, वो हार्ड वर्क उनको कहीं ना कहीं सक्सेस दिलाएगा, बैलेंस करेगा। उनकी जो प्रायोरिटीज़ हैं वो अपनी प्रायोरिटीज़ को समझने लगे हैं, डिटरमाइंड होकर अपने आ, अपनी will will power के साथ वो आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। लोग जो उन्हें जान, मतलब एक तरह से उनकी वैल्यू नहीं करते थे ऐसे लोगों की वजह से, अब कहीं ना कहीं अपनी एनर्जी को इतना बैलेंस कर लिया कि लोग उनको पहचानने लगे हैं, जानने लगे हैं और एक तरह का एक आ, एक सोसाइटी में उनको आ, वो चीज़, वो वैल्यू उन, आ, उनको मिल रही है जो उनको चाहिए थी, ठीक है। क्योंकि अपनी लाइफ का जो आ, कमांड है उनकी अपने हाथ में उन्होंने ले ली है एक तरह से, <clears throat> ये बोल सकते हो आप, ठीक है। तो ये आपके partner की current energy है गाइज। उनकी फैमिली में या उनके आ, वाइफ के साथ या घर में जो भी दिक्कतें थी वो मेरे को यहाँ पे ख़त्म होती दिख रही हैं। और कुछ लोगों की एनर्जी है कि अपने घर में सेलिब्रेट कर रहे हैं, अपने घर में उनके शादी का माहौल हो सकता है, शादी हो हो उनके घर में और शादी के चलते पैसों की दिक्कतें आ रही हों, तो ये दिक्कतें भी यहाँ पे ख़त्म होती नज़र आ रही हैं, क्योंकि अब वो एक डिटर्मि एक डिटर्मिनेशन के साथ आगे बढ़ रहे हैं, अपनी पावर को समझ के कि मैं ये सब कर सकता हूँ। और <clears throat> हो सकता है यहाँ पे ये भी एनर्जी कि कुछ लोग <clears throat> विश्वास करते हो कि मेरे फ्रेंड्स जो है मेरी हेल्प कर सकते हैं, बट कहीं ना कहीं वो जो पर्दा उनकी आंखों में पड़ा हुआ था ना, वो हट गया एक तरह से अपने दोस्तों को लेके, अपने फ्रेंड सर्कल में जो वो थर्ड पार्टी, बता दूं आपको कि आपके जो partner हैं उनके फ्रेंड फ्रेंड्स भी हो सकते हैं और इसमें मेल फीमेल दोनों ही हो सकते हैं। तो ये भी है, अपने उन लोगों से वो दूर हटते नज़र आ रहे हैं। किंग ऑफ पेंटिकल्स, बिल्कुल एक तरह से अगर मैं बोलूँ आपके लिए ये मैं निकाल रही हूँ, आपके लिए एक तरह से लॉयल होते नज़र आ रहे हैं। आप आ, जो भी आप समझाते थे एक्चुअली उनके फ्रेंड्स के आ, बारे में कि ऐसे हैं, उनके साथ बात मत करो या वो नुकसान करेंगे, उनसे ज़्यादा एडवाइस मत लो या उनसे हेल्प मत मांगो, वो आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं या आपका काम ख़राब करेंगे, ये चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं। तो आपके partner इस चीज़ को समझ रहे हैं और गार्डियन एंजल्स उनके साथ हैं गाइज। बिल्कुल वो अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं, अपने पेंटिकल पे अपनी मेहनत करते नज़र आ रहे हैं और आपकी बातों को समझ रहे हैं जो आप समझा समझाते थे। केयर एक एक तरह से <clears throat> जो भी प्लान कर रहे हैं ना, बहुत केयरफुली कर रहे हैं। वो एक्शन जो भी ले रहे हैं बहुत तरीके से ले रहे हैं, सोच समझ के। और देख लेते हैं क्या है। टू ऑफ पेंटिकल, बिल्कुल बैलेंस बनाने की बहुत कोशिश कर रहे हैं। देखो हार्ड वर्क कर रहे हैं, मल्टीपल जॉब्स हो सकती हैं उनकी, बिजनेस भी कर रहे हैं, जॉब भी देख रहे हैं थोड़ा सा, ये भी हो सकता है, ठीक है। बट उस चीज़ में वो आ, क्या कहते हैं, प्रायोरिटीज़ उनकी बढ़ गई है ना, तो उस उस भी वो जो मल्टीपल प्रायोरिटीज़ हैं उनकी, वो उसमें जगलिंग कर रहे हैं, थोड़ा सा बैलेंस बैलेंस है उनकी लाइफ में, बट कहीं ना कहीं वो एक तरह से वर्कोहॉलिक मेरे को यहाँ पे दिख रहे हैं अपनी लाइफ में। किंग ऑफ कप्स, बिल्कुल ट्रस्टवर्दी एनर्जी है यहाँ पर और डिवोटेड हैं बिल्कुल आपकी तरफ। आप उन पर ट्रस्ट कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, क्योंकि वो आपकी तरफ एक रोमांटिक रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहते चाहते हैं आपके साथ। आप स्पिरिचुअल जर्नी में हो, बट कहीं ना कहीं आपके partner को इस चीज़ का नहीं पता है, बट वो थ्री डी से ऑपरेट करते हैं, बट उनके जो एंजल्स हैं, जो यूनिवर्स है, वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को उनको ट्रिगर करते हैं सोचने समझने के लिए, कि ट्रैक पे लाने के लिए, ठीक है।
आपके partner बहुत ही काइंड हार्टेड हैं, बट कहीं ना कहीं मैनिपुलेट हुए हैं वो, इस वजह से उनके साथ परेशानियां आई हैं। The wheel बिल्कुल गुड लक उनके साथ है गाइस। एक फ्रेश न्यू स्टार्ट उनकी लाइफ में होगा। जो भी डिलेज थे, जो भी आ, आ, कुछ मनी को लेके या कुछ किसी भी काम को लेके, वो अब ख़त्म हो रहे हैं, क्योंकि <clears throat> उनकी जो प्रोग्रेस है वो अब अच्छे से हो रही है। सक्सेस, फ्रूटफुल रिजल्ट्स उनकी लाइफ में आएंगे और ये गुड लक है उनकी लाइफ में। ये जो आ, कहीं ये भी है कि कहीं बाहर जाकर अगर वो बिजनेस करना चाहते थे और उनकी विश पूरी नहीं हो रही थी, और कहीं ना कहीं उनके आ, आपके partner, ये भी एनर्जी है कि बिल्कुल अब वो पूरी तरह से तैयार हैं। चैलेंजेस जो भी हैं छोटे मोटे रह गए हैं, बट उनको भी अब वो हर्डल को आ, एक तरह से ऑब्स्टिकल जो हैं जो भी आ रहे थे उनको ओवरकम कर लेंगे। बिल्कुल हैंग्ड मैन है, अवेकनिंग है। अवेकनिंग उनको, यानी कि अवेकनिंग एक वेकअप कॉल है ये कि उनको समझ में आ रहा है कि ये सब चीज़ें मेरे साथ क्यों हुई हैं, ठीक है। टेम्परेरी ये हैंगमैन की सिचुएशन में है, अंदर से सोच रहे हैं, समझ रहे हैं इस चीज़ के बारे में, है ना। और आने दे रहे हैं, एक अंदर उन चीज़ों को एम्ब्रेस कर रहे हैं कि चलिए जो चीज़ होती है अच्छे के लिए होती है। एक कार्ड और लेंगे, बिल्कुल बैलेंस उनकी लाइफ में आ रहा है गाइस। आपके partner के पेशेंस रखा हुआ है, बैलेंस उनकी लाइफ में, सेल्फ कंट्रोल वाली एनर्जी उनकी मेरे को यहाँ पे दिख रही है कि बहुत कंट्रोल करना सीख सीख गए हैं। ओके, एक और लेते हैं, रिलीज। बिल्कुल ये चीज़ें आपके partner की लाइफ से जो भी नेगेटिविटी है, जो चीज़ उनकी लाइफ में उनको सर्व नहीं कर रही थी, उन चीज़ों को अब टाइम आ गया कि ईश्वर भी चाहते हैं, डिवाइन जो चाहते हैं वो अब ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो रही हैं, ठीक है। जो उन्होंने पास्ट में पकड़ के रखे थे ऐसे लोग जो उनको सर्व ही नहीं कर रहे थे, ऐसी मेमोरीज जो उनको सर्व नहीं कर रही थी, उन्होंने पास्ट की जो मेमोरीज थी होल्ड करके रखी हुई थी और उनके ट्रांसफॉर्मेशन में वो दिक्कतें आ रही थी, तो वो सब चीज़ें रिलीज़ कर रहे हैं आपके partner, ठीक है। तो ये है आपके partner की एनर्जी। अब देखते हैं और क्या आता है आपके आपके लिए। यूनिवर्स क्या कहना चाहते हैं, आपका जो कनेक्शन है, आप आपको क्या बताना चाहते हैं। ओके, देखते हैं क्या आता है। एक चीज़ आई, call and text, contacting your twin flame. अगर आप ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हैं, सोलमेट कनेक्शन है, बिल्कुल आपके partner आपको कॉल या टेक्स्ट कर सकते हैं, क्योंकि इन चीज़ों को वो समझने लगे हैं, ठीक है। और क्या है, soon happy news and developments coming. बिल्कुल आपकी लाइफ में भी ये जो भी आप अपने एक विकास की तरफ, अपनी ग्रोथ की तरफ आप बढ़ रहे हैं और ये हैप्पी गुड न्यूज़ आपकी लाइफ में एंटर करेगी।
Because you are on the right path now. Wholeness, balancing feminine and masculine energies, बिल्कुल उनके अंदर भी जो फेमिनाइन एनर्जी थी, इम्बैलेंस थी आपके partner के अंदर, और, अ, वो एनर्जीज अब, अ, ट्विन फ्लेम कनेक्शन में है या सोलमेट कनेक्शन में, बिल्कुल आप ये एनर्जी है <clears throat> आपके अंदर, वो एनर्जी बैलेंस है तो आपके partner के अंदर भी वो एनर्जी बैलेंस हुई है, इसी वजह से ये इस, यहाँ तक इस एनर्जी में आए हैं। ऐसे लोगों को वो समझ गए हैं कि जो मेरे लिए अच्छे नहीं है, ठीक है। ट्विन फ्लेम अवेकनिंग, देखो अवेकनिंग है यहाँ पे आया, मैंने बोला ना उनकी अवेकनिंग पीरियड चल रही है। ग्रोइंग क्लोजर, गेनिंग अवेयरनेस, बिल्कुल अवेयरनेस में आ रहे हैं वो, और इस चीज़ को, आ, एक तरह से, अ, स्पिरिचुअल, अ, जो उनकी ग्रोथ हो रही है बहुत अच्छे से हो रही है, समझ रहे हैं हर चीज़ को। और क्या है, ट्विन फ्लेम स्टेजेस, बिल्कुल ट्विन फ्लेम की कार्ड है। ट्विन फ्लेम यहाँ पे यानी कि बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है। Your relationship is in a phase of twin flame stages, बिल्कुल ये स्टेजेस हैं आपके लिए भी और आपके partner के लिए भी। ये प्रोसेस चल रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन है, एक ट्रांजिशन पीरियड में है आप लोग, तो ये बिल्कुल आपका रिलेशन जो है ये एक फेजेस हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी स्टेजेस होती हैं, ठीक है। तो ये एक आप ट्रांजिशन पीरियड में है, ठीक है। Nothing to worry about, all is well, you need not fear. तो आपको बोला जा रहा है कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ ठीक है, क्योंकि सब डिवाइन की मर्जी से होता है, ठीक है, और सब डिवाइन टाइमिंग पे होता है। अगर थर्ड पार्टी आपकी लाइफ, partner की लाइफ से हटेगी तो वो इन चीज़ों को समझेंगे, क्योंकि उनको भी अब, अ, डिवाइन अब सही ट्रैक पे लेके आ रहे हैं। It's not to late, कुछ भी, अ, देर नहीं हुई है, अगर देर आए दुरुस्त आए वाली बात है। Don't give up now, you should take action. देखिए आपके partner के लिए भी बोला जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से कि कोई देर नहीं हुई है। अगर, अम, कहते हैं ना कि, अम, सुबह का भूला, अ, रात को घर वापस आए तो क्या उसको भूला नहीं कहते, ऐसा कुछ है। तो बिल्कुल एक्शन ले लीजिए और आपके partner भी एक्शन लेंगे और आप भी अपनी ग्रोथ की तरफ बढ़ो। और आ-, अगर आपके partner कॉल या टेक्स्ट करते हैं तो उनके साथ ऐसी चीज़ें मत बोलो कि आ, तुमने मेरे साथ ऐसा किया था, वैसा किया था, तुम तो ऐसे हो, तुम तो वैसे हो। बिल्कुल आर्ग्यूमेंट्स नहीं होने चाहिए। नेगेटिव, नेगेटिविटी वाली जो, अ, थॉट्स हैं वो जो आपकी बाहर निकलेंगी वो आपके partner तक नहीं पहुंचनी चाहिए, क्योंकि फिर से आपका सेपरेशन हो सकता है। You can do this, you are much stronger than you think, क्योंकि आप लोग के अंदर वो will power है, वो स्ट्रेंथ है, वो स्ट्रांग एनर्जी है जो आप हर चीज़ को, अ, बैलेंस कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। तो ये यूनिवर्स की आपके लिए गाइडेंस है। Fears, you are Your sorry your counterpart is facing their shadow self. बिल्कुल ये 100% एनर्जी है। Destiny your you were born to be together और तुम लोग पैदा ही हुए हो, पेशेंस रखना है। This situation requires more time और इस सिचुएशन को सही होने में आपको पेशेंस रखना है गाइस। और ये जो आपके काउंटर पार्ट के अंदर की जो फियर बेस्ड एनर्जीज थी, कहीं ना शेडो साइड थी, वो रिलीज हो रही है, वो रिलीज करते नजर आ रहे हैं आप लोग को। ये डेस्टिनी है आपकी, आपको आपके डेस्टिनेशन तक पहुँचने के लिए जो जो भी स्टेजेस आएँगी ट्विन फ्लेम की, वो आपको पार करनी है, वो ट्रांसफॉर्मेशन आपका होगा और आपको दोनों को एक साथ करने के लिए ही हो रहा है। तो इस चीज़ को समझिए, जो चीज़ हो रही है उसको होने दो, है ना, एक्सेप्ट कीजिए और आगे बढ़ो। ओके, चलिए इनसे भी देख लेते हैं फटाफट, एक कार्ड लेते हैं इनसे और क्या गाइडेंस है आपके लिए। टर्न नॉलेज इनटू विजडम। जब मैं इन कार्ड को देख रही थी, ये कार्ड मैं बहुत गौर से देख रही थी और ईश्वर यही कहना चाहते थे, ये turn knowledge <coughs> sorry into wisdom, अपनी विजडम को बढ़ाइए गाइज। नॉलेज आपको जो भी क्वेश्चंस हैं आंसर मिलेंगे। आप कहीं से भी नॉलेज ले रहे हैं तो उसको नॉलेज को पढ़ना यानी नॉलेज लेना ही कुछ नहीं होता, उसको अपने अंदर उतारना भी होता है, इम्प्लीमेंट करना भी होता है अपने अंदर, ठीक है, अप्लाई भी करना होता है, उसको प्रैक्टिस भी करनी होती है, उसको एक बुद्धिमत्ता आपकी, वो जो विजडम पावर है आपकी, उसको यूज़ करो, उसमें कन्वर्ट करो, ठीक है। हम्म, एक और लेते हैं, एक और लेते हैं। बिल्कुल ट्रस्ट इन डिवाइन पावर्स, बिल्कुल डिवाइन पर आपको ट्रस्ट करना है, बी एट होम, बिल्कुल ये चीज़ें आपके अंदर आएँगी तभी कुछ हो सकता है गाइस, ठीक है। इनसे भी देख लेते हैं आपके partner. ओके, आपके partner आपके लिए क्या सोच रहे हैं, पहले मैं ये कार्ड लेती हूँ। आपके partner फिलहाल आपके लिए क्या एक्शन लेंगे, क्या एनर्जी है आपके लिए। इनडिसीजन, अभी वो अवेकनिंग पीरियड में है तो इनडिसिसिव हो रहे हैं, कंफ्यूजन में है, अभी थोड़ा सा डिले है क्योंकि वो अपने ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं और अपनी आ, उनकी भी एक स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट हो चुकी है। अटैचमेंट आपसे है, बिल्कुल है उनको, ऐसा नहीं है, लेकिन इनडिसिसिव यानी कि आपको चुनने में और अपने काम को, अपनी थर्ड पार्टी को, यस वो उनके पास मल्टीपल प्रायोरिटीज़ हैं एक तरह से, हो सकता है कुछ भी। तो यही है कि उनको जब तक आप चीज़ों में आ, सोचने में कुछ कंफ्यूजन क्रिएट हो रहे हैं तब तक वो आपकी तरफ नहीं आ सकते, बट आएँगे, उनको क्लैरिटी भी मिलेगी और वो जो डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं वो लेंगे गाइज। बिल्कुल आपके लाइफ में हैप्पीनेस लिखी हुई है क्योंकि आप अपने काम पर आपको बोला जा रहा है कि आपको अपने लिए काम करना है, ग्रोथ करनी है और इस एनर्जीज को बैलेंस करना है, ठीक है। आपके लिए ये है, आपके partner आपसे अटैच हैं, कहीं ना कहीं पैसों से दिक्कत है, वो अपने पे, हाँ क्या है कि उनकी ग्रोथ होगी बिल्कुल, और ये धीरे धीरे जो एनर्जी चेंज हो रही है, पॉजिटिव एनर्जी इसमें कन्वर्ट हो रही है, वो समझ रहे हैं चीज़ों को बिल्कुल। फाइनेंशियली जो भी प्रॉब्लम थी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स थी, वो भी ख़त्म होंगी और आपसे बंधे हुए हैं गाइज आपके partner. ये डोर टू वैल्यू बिल्कुल आपके लिए स्टैंड लेंगे और वो एक जर्नी में है, ठीक है। आपको पेशेंस रखना है, that's it. इनसे भी देख लेते हैं क्या आता है, थोड़ी लंबी हो जाएगी बट कोई बात नहीं। यंग वुमन, आप जिससे भी डील कर रहे हैं वो है, आप जिसका जैसे भी रिलेशन है बहुत यंग है, यानी कि थर्टी, थर्टी फाइव की एज की है, ट्वेंटी एट मेरे को यहाँ पे लग रहा है। फेयर, उसके बाल बहुत खूबसूरत हैं, ब्लॉन्ड हेयर हो सकते हैं। हाँ, हॉर्सशू, गुड लक आपके साथ है गाइस, आपके partner के साथ गुड लक आपके साथ है। व्हील आया ना, बिल्कुल गुड लक आपके साथ है। और देखते हैं क्या है, दोनों के लिए है ये। चलिए दो कार्ड और लेते हैं। <clears throat> Karma, you will reap what you have a what you have sown, मतलब कि जो आपने बोया वही आपको मिलेगा, है ना। तो ये कर्मा, कर, कर्मा की क्लिनजिंग हो सकती है आपके partner की और आपकी। जिससे, जिस partner से भी आप डील कर रहे हैं ना, बहुत ही गोल ओरिएंटेड हैं, एक्शन टेकर हैं, और वो इंसान आपको क्या है कि बुलजाई वाला जो होता है ना, टारगेट उन्होंने अपना देख, आपको भी ये चीज़ आपके, आपके अंदर भी एनर्जी होनी चाहिए, ठीक है। तो आपका टारगेट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, आपके partner का भी क्लियर है। डार्क वुमन, बिल्कुल कुछ लोगों का ये वुमन क्यों आ रही है, ओके। डार्क कॉम्प्ले-, कॉम्प्लेक्शन हो सकता है, डार्क हेयर हो सकते हैं, ठीक है। और रिलेशनशिप जिससे भी ये फीमेल एनर्जी है, आप जिससे भी डील कर रहे हैं, ऐसा हो सकता है। एक की फेयर कॉम्प्लेक्शन है, एक का डार्क कॉम्प्लेक्शन है। एक और ले लें, चलिए। टेंट, टेम्प्ररी सिचुएशन है जो भी है अभी आपकी, ऐसा नहीं कि मील के पत्थर पर लिख दी है आपकी किस्मत, ऐसा नहीं है। आप अपनी किस्मत खुद चमका सकते हैं, खुद चेंज कर सकते हैं। तो आपके partner आप अपनी जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं, आप भी आगे बढ़ो, ग्रोथ करो, आगे मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे। और ये चीज़ें बहुत जल्दी सॉर्ट आउट होंगी गाइस, don't worry. चलिए ये अभी के लिए इतना ही, और रीडिंग थोड़ी लंबी हो गई है, अपना ध्यान रखिए। Take care, bye, God bless you all, love you all.